हम एक university को देखते हैं, जिसमें एक senior professor अपनी क्लास को पढ़ा रहे होते हैं और यहीं पर उनका एक असिस्टेंट भी बैठा होता है। ये लोग अपनी क्लास को दो या plants में होने वाली तब्दीली के बारे में पढ़ा रहे होते हैं। यहाँ पर बैठे हुए सब स्टूडेंट्स बोर्ड की तस्वीरें ले रहे होते हैं ताकि वो अपने नोट को बाद में रिवाइज भी कर सके। लेकिन यहाँ पर बैठी हुई एक लड़की Leo लेक्चर की तस्वीरें लेने की बजाय उस असिस्टेंट की तस्वीरें लेने लगती है, क्योंकि यह लड़की Leo उस असिस्टेंट को पसंद किया करती है। अभी अभी इस university में आई होती है तो इसमें इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो उस असिस्टेंट के सामने ये कन्फेस कर सके कि मैं आपको पसंद करती हूँ। इसी की एक दोस्त अपना मोबाइल को दिखाती है, जिसमें एक स्टूडेंट की बुरी तरीके से मौत हो चुकी होती है। ऐसा लग रहा था जैसे कि बहुत से plants पौधे उसके के अंदर हो, क्योंकि वो पूरा का पूरा ग्रीन हो चुका होता है। दूसरी तरफ हम कुछ पुलिस ऑफिसर को भी देखते हैं जो उस मरे हुए स्टूडेंट्स की तस्वीरें खींच रहे होते हैं। जबकि यहाँ जैसे ही क्लास खत्म होती है तो Leo असिस्टेंट के पास जाती है, उसे एक प्लांट गिफ्ट देती है और आखिरी डरते हुए कह ही देती है कि मुझे आप पसंद है। लेकिन असिस्टेंट उसे इनकार कर देता है। वो कहता है कि तुम एक स्टूडेंट हो और मैं एक teacher हूँ, हमारे मान ऐसा कोई रिलेशन नहीं हो सकता। Leo मायूस होकर बाहर जाती है और अपनी दोस्त से बातें करते हुए कहती है कि मुझे आज तक किसी ने रिजेक्ट नहीं किया। वो बोलता कौन है मुझे रिजेक्ट करने वाला। उसके दोस्तों से संभालती है, कहती है थोड़ा सा हौसला करो, और वो वहां पर लगे हुए एक गाने पर बहुत एंजॉय करने लगते हैं, डांस करने लगते हैं ताकि उनका मूड फ्रेश हो सके। जबकि खिड़की पर खड़ा हुआ वो असिस्टेंट जिसका नाम Zheng है, वो इन दोनों को डांस करता हुआ देख रहा था और मन ही मन में बहुत मुस्कुराने लगता है। इसके कुछ ही देर बाद जब Leo की दोस्त अपने कमरे में जाती है, वो अपने चेहरे को शीशे के अंदर गौर से देखने लगती है, क्योंकि उसके चेहरे पर एक पिंपल निकाल रहा था। लेकिन ये नॉर्मल पिंपल नहीं था, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे उसके चेहरे से कोई प्लांट ग्रो हो रहा हो, कोई पौधा निकाल रहा हो। वो परेशानी के आलम में फौरन से अपने चेहरे को मेकअप से कवर करने लगती है। जबकि दूसरी तरफ अब हम प्रोफेसर और उसके असिस्टेंट Zheng को देखते हैं, जो नॉर्मल रूटीन के मुताबिक अपने ऑफिस में बैठे होते हैं। प्रोफेसर यहाँ पर उसको कुछ पीने के लिए देता है। जैसे ही असिस्टेंट Zheng उसको पीता है तो वो फौरन से बेहोश हो जाता है। इसी दौरान प्रोफेसर एक मॉडर्न गमला सामने रखता है, जिसमें एक प्लांट लगा होता है, जिसकी रूट काफ़ी ग्लो कर रही होती है, चमक रही होती है, और उसके अंदर से निकाला गया एक खास लिक्विड एक टीके में भरकर उस असिस्टेंट के हाथ में लगा देता है। प्रोफेसर यहाँ पर एक लीगल एक्सपेरिमेंट कर रहा होता है, जिसमें वो ये देख चाहता है कि क्या प्लांट असिस्टेंट की बॉडी के अंदर ग्रो कर सके, तो इसलिए इसने ये लिक्विड उसके अंदर इंजेक्ट किया होता है, डाला होता है। लेकिन जब कंप्यूटर पर रिजल्ट आता है कि मैचिंग डिग्री जीरो परसेंट है, यानी बिल्कुल मैच नहीं कर सकता उसकी बॉडी लिक्विड ऐसी, वो मायूस हो जाता है और प्रोफेसर उस प्लांट को अपने असिस्टेंट Zheng को छोड़कर वहां से फौरन गायब हो जाता है।
जबकि दूसरी तरफ हम Leo को देखते हैं, जो अपने दोस्त को उसके कमरे से बुला रही होती है, लेकिन वो बाहर ही नहीं आती। वो बार बार पूछती है कि तुम्हें हुआ क्या, लेकिन किसी न किसी बहाने से इनकार कर देती है कि मैं बाहर नहीं आ सकती। भी उससे ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करती और एक पिक्चर की ड्राइंग बनाने लगती है। ये बनने वाली पिक्चर उसी असिस्टेंट की होती है क्योंकि उसका घर बिल्कुल इसके घर के सामने होता है। वो इसी को देखकर कैनवस पर उसकी तस्वीर बना रही होती है। अब हम इन लड़कियों के हॉस्टल का सीन देखते हैं, जहां पर एक लड़की नहा रही होती है, जिसे शावर के नीचे वो थी। देखते ही देखते वो शावर एक प्लांट के कब्जे में आ जाता है, यानी कि वो प्लांट शावर के लिपटने लगता है और जैसे ही वो अपनी नज़रें उठाकर ऊपर देखती है तो फौरन ही पानी ग्रीन कलर का हो जाता है। इसकी वजह से उसको कुछ पता नहीं चलता और वो चीखें मारना शुरू कर देती है। Leo ने वो पेंटिंग मुकम्मल कर ली थी और वो जा रही थी कि वो असिस्टेंट जैन को इम्प्रेस करने के लिए पेंटिंग उसको देखे आएगी। जाकर उसके रूम का दरवाज़ा नॉक करती है तो वहाँ से कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलता, क्योंकि असिस्टेंट तो प्रोफेसर के ऑफिस में बेहोश बैठा हुआ था। खैर थोड़ी देर बाद उसको होश आ जाता है। वो देखता है कि मुझे हुआ क्या है, लेकिन उसे कुछ याद नहीं होता और वो वही प्लांट उठाकर वापस अपने कमरे की तरफ आने लगता है। कुछ ही देर में असिस्टेंट जैन भी अपने घर में वापस आ जाता है। यहाँ पर इनकी बहुत सी बातें होती है, खुशी की और कोई नाराजगी की। इसके अलावा असिस्टेंट ये भी बताता है कि वो एक लड़की से प्यार किया करता था, जो कि उसकी क्लास फेलो भी रही थी, लेकिन किसी मुल्क में जॉब के ऑफर हुई और वो वहाँ चले गए। ये सुनकर ये लड़की काफ़ी जेलिस होने लगती है और वहाँ से जाने लगती है, लेकिन असिस्टेंट उसको रोकता है। वो कहता है रुको, मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ, इसलिए मैंने तुम्हारी कुछ तस्वीरें अपने कंप्यूटर में भी रखी हुई है, लेकिन हम अपना कोई रिलेशन नहीं बना सकते क्योंकि teacher और स्टूडेंट हो। तो ये कहती है कि अच्छा चल ठीक है, मैं अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लूँगी, तो उसके बाद हम कहीं बार घूम फिर सकते हैं, हम शादी कर सकते हैं। और असिस्टेंट जैन भी इस बात पर एग्री हो जाता है, इसलिए असिस्टेंट Leo को वो ही प्लांट गिफ्ट करता है जो वो प्रोफेसर के ऑफिस से उठा के वापस लाया होता है, क्योंकि इन लोगों के कल्चर में प्लांट गिफ्ट करना बहुत अच्छा तरीका माना जाता है, जिससे ये शो होता है कि आप बहुत सीरियस है, आप एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते हैं। फिर वो एक नॉर्मल रोजेज भी हो सकते हैं या कोई भी नॉर्मल प्लांट प्लांट लेकर वापस अपने कमरे में आ जाती है। यहाँ पर वो पौधे को पानी दे रही होती है कि गलती से पौधे के पत्तों की वजह से इसकी उंगली पर एक कट लग जाता है। वो परेशान भी होती है कि पौधे के पत्तों से कैसे ये हो सकता है, लेकिन फिर भी वो एक बैंडेज को अपनी उंगली पर लपेट। यहाँ पर वो एक बार फिर से अपने दोस्त को आवाज़ देती है, लेकिन उसकी फिर भी आंसर नहीं करती।
वो अभी भी छुपी हुई थी, इसके सामने नहीं आ रही थी। Leo भी उसको इग्नोर करते हुए सो जाती है। जैसे ही रात होती है, वो प्लांट करने लगता है, चमकने लगता है। देखते ही देखते इस पौधे की ब्रांचेज, रोड या शाख ज़मीन से गुजरती हुई जियो के बेड पे आ जाती है। उसको मुकम्मल तरीके ऐसी जकड़ लेती है, लेकिन एकदम से उठ जाती है और उसे एहसास होता है कि यह तो एक सिर्फ देख रही थी। खैर उसकी नज़र अपनी दोस्त के की तरफ पड़ती है, जिसके बेड ऐसी कुछ ग्रीन कलर का लिक्विड गिर रहा था। आस्ता आगे आकर जैसे ही उसके एरिया में जाती है और वो बेड का पर्दा हटाती है तो उसके सामने अपनी दोस्त की डेड बॉडी आ जाती है। वो मारी जा चुकी थी और उसके जिसके अंदर से निकल रहे थे उसकी कमर पे ज़्यादा ऐसे पौधे उगे हुए थे और ये देखते ही Leo चीखें मारना शुरू कर देती है। बहुत डर चुकी थी। खबर पुलिस को भी मिल जाती है और पुलिस अपने इन्वेस्टिगेशन भी शुरू कर देती है। जिंग भी लीली से मिलने आ जाता है कि वो ठीक तो है और यहाँ पर पुलिस जैंग को प्लांट दिखाते हुए कहती है कि क्या तुम इस प्लांट के बारे में कुछ जानते हो, क्योंकि और प्रोफेसर जो काफ़ी वक्त से गायब है प्लांट की स्टडी करते थे, प्लांट के बारे में ही स्टूडेंट्स को पढ़ाया करते थे, इसलिए पुलिस वाले इसके एक्सपर्ट एडवाइस मांग रहे होते हैं। वो प्लांट को जब गौर से देखता है तो वो कहते हैं कि ऐसे रूट्स या ऐसे प्लांट मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं देखे हैं। दूसरी तरफ अभी भी पुलिस के साथ ही होती है और वहाँ आसपास खड़े हुए लोगों में वो असिस्टेंट जंग की गर्लफ्रेंड जिससे वो पास्ट में प्यार किया करता था उसको खड़ा हुआ देखती है, जिसका नाम शो होता है। जबकि दूसरी तरफ university में अनाउंस हो रहा होता है कि university को हम कुछ दिनों के लिए बंद करने जा रहे हैं, हम lockdown लगाने जा रही है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स के अंदर एक अजीब किस्म का वायरस पाया गया है। और यह भी ऐलान किया जा रहा था कि कोई भी स्टूडेंट, कोई भी Teacher, university में होने वाला कोई भी बंदा बगैर परमिशन के university छोड़कर नहीं जाएगा। इधर Leo और जैन जब बाहर आ रहे होते हैं तो Leo को एक बार फिर से खौफ आता है। वो हेल्यूसिनेट करने लगती है कि प्लांट से तमाम वहां पर रहने वाले स्टूडेंट्स को अपने काबू में कर लिया है। सब स्टूडेंट्स की गर्दन में प्लांट्स खुश चुके हैं, उनके चेहरे पर प्लांट्स आ गए हैं, जैसे कि सब प्लांट्स सान के अंदर ही कर रहे हैं। लेकिन फौरन ही उसको होश आ जाता है और वो वापस से अपने आप को संभाल लेती है, क्योंकि ये उसका एक था। वो हेलुसिनेट ही कर रही थी। जबकि टीवी पर खबर आ रही होती है कि प्रोफेसर को पकड़ना हर हाल में लाजमी, क्योंकि वो फरार है और उसने बहुत से स्टूडेंट्स के अंदर वायरस इंजेक्ट किया है, जिस वजह से ये वायरस तेजी से फैल रहा है। फिर जब अपने कमरे के वॉशरूम में जाती है तो वो उस बैंडेज को उतारती है जो उसके पहले एक पौधे के पत्ते से कटने की वजह से लगा था। जब वो देखती है तो उसकी उंगली पर भी प्लांट ग्रो करने लगता है। काफ़ी घबरा जाती है, लेकिन फिर भी अपनी दूसरी उंगली से उस प्लांट को बाहर निकाल देती है। इतनी ही देर में मास्क पहने हुए लोग वहां पर आते हैं।